अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ ठीक ठाक होंगे, अपनी अपनी फैमिली के साथ अपने अपने घरों में बहुत खुश होंगे। अल्लाह ताला आप लोगों को हमेशा खुश रखे। हाँ जी, तो आज की वीडियो का टाइटल आप लोगों ने देख लिया होगा कि आज की वीडियो हम किस बारे में बना रहे हैं और किस बारे में आप लोगों को मैं इन्फॉर्म करने लगी हूँ। वीडियो को कंप्लीट देखना है, वीडियो को स्किप नहीं करना। अगर अच्छी लगेगी तो दूसरों के साथ भी शेयर कीजिएगा। सबसे पहले तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को भी लाइक कर दें, क्योंकि मैंने अभी अभी अपने उस पर चैनल पे देखा है कि 94% लोग हैं जो चैनल को बिना सब्सक्राइब किए वीडियोस देख रहे हैं और जस्ट 6% हैं जो चैनल को सब्सक्राइब करते हैं और वीडियो देखते हैं। यार प्लीज़ गाइस, आप लोगों का एक क्लिक लगता है, प्लीज़ सब्सक्राइब कर दिया करें। हाँ जी, तो आ, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इस बारे में कि बहुत ज़्यादा मतलब लड़कियों को और लड़कों को भी इस चीज़ का क्रेज़ हुआ हुआ है कि बस रंग वाइट करना है, बस गोरा करना है ख़ुद को, बस रंग गोरा करना है, उसके लिए चाहे हमें कुछ भी करना पड़े। तो भाई रंग को गोरा करने के लिए आप लोग मतलब उल्टा सीधा कुछ भी नहीं यूज़ करोगे, ठीक है, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है आप अपनी स्किन के साथ अपने साथ कोई कुछ गलत नहीं कर सकते। तो इसलिए मैंने सोचा चलो आप लोगों के साथ एक बहुत ही अच्छी क्रीम जो है वो मैं मतलब ख़ुद यूज़ करती हूँ, होममेड क्रीम है, और वो मैंने सोचा चलो आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल तो विटामिन सी के बारे में आप लोगों को पता होना चाहिए कि विटामिन सी एक बहुत ज़बरदस्त विटामिन माना जाता है इस बारे में कि वो आपके कलर को फेयर करता है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे पास सिकॉन की विटामिन सी की टैबलेट्स हैं, जो कि मैंने इनका पहले भी रिव्यू शेयर किया था कि इनके साथ गोरा रंग होता है या नहीं होता। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो आप अभी जाके वो वीडियो देख सकते हैं मेरे चैनल पर। हाँ जी, तो सबसे पहले तो आपको सिकॉन की ये टैबलेट्स चाहिए। ये वन फिफ्टी में, वन सिक्सटी में I think so medical store से इजीली मिल जाएंगे और ये काफ़ी टाइम चल जाती हैं खाने में भी और यूज़ करने में भी, फेस पे भी, ठीक है। तो सबसे पहले तो हमने एक टैबलेट ले लेनी है एंड उसको जो है वो बिल्कुल अच्छे तरीके से पाउडर बना लेना है। वो इस तरह बनाना है आपने, मतलब काफ़ी ज़्यादा हार्ड नहीं होती है, बहुत सॉफ्ट होती हैं ये। ईजीली किसी भी चीज़ से अगर आप इसको हिट करेंगे तो वो पाउडर उसका बन जाएगा। तो आपने करना कुछ यूँ है कि सबसे पहले तो आपने इसका पाउडर बना लेना है जस्ट एक टैबलेट का, ठीक है। जिस तरीके से मैं आपको यहाँ दिखाऊंगी कि आपने क्या क्या डालना है इसमें और किस तरह से ये यूज़ करनी है, ठीक हो गया। अभी आपने ये दो चीज़ें देख ली तो इसके मतलब ये नहीं है कि आप वीडियो स्किप कर देंगे और समझ आ गई कि हाँ जी हमने तो बना ली क्रीम, तो ऐसा नहीं है। इसमें मैं एक और इंग्रेडिएंट भी ऐड करूँगी जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इसलिए आपने वीडियो कंप्लीट देखनी है। फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पर हमने एक टैबलेट जो है वो सिकॉन की ली, उसको पाउडर बना लिया एंड then to table spoon उसके अंदर हमने एलोवेरा जेल ऐड की। अगर आप ज़्यादा टाइम के लिए इसको बनाकर यूज़ करना चाहते हैं, अगर आप इसको मैक्सिमम पंद्रह दिन के लिए यूज़ करना चाहते हैं तो आपको टू टेबल टू टैबलेट लेनी पड़ेंगी और उसके बाद चार जो हैं इसके एलोवेरा के चम्मच लेने पड़ेंगे। सीधी बात है, ठीक है, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है अगर आप सात सात दिन के लिए कर रही हैं तो एक टैबलेट होगी और दो चम्मच होंगे एलोवेरा जेल के। अगर आप पंद्रह दिन के लिए कर रही हैं तो आप इसको चार चम्मच कर देंगे और दो टैबलेट कर देंगे। यहाँ पर सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि अगर आपके पास इवियन के कैप्सूल हैं, मतलब विटामिन ई का जो ऑयल होता है वो है या इवियन की कैप्सूल है, तो आप जस्ट उसमें से टू ड्रॉप्स अपनी इस क्रीम में ऐड कर देंगे। अगर वो नहीं है तो आप यहाँ पर आलमंड ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि आलमंड ऑयल भी हमारी स्किन को फेयर करने में काफ़ी मदद देता है। तो हमने इसको अच्छे तरीके से मिक्स करना है। ये नहीं है ऐसा कि बिल्कुल ही ये इसके अंदर मिक्स हो जाएगी, इसके अंदर मिक्स नहीं होगी। जस्ट इस तरह पार्टिकल्स से रहेंगे तो आपने परेशान नहीं होना, ठीक हो गया। आपने अच्छे तरीके से जस्ट इसको मैक्सिमम पाँच मिनट के लिए मिक्स करना है, इसलिए ताकि ये इसमें एलोवेरा जेल में एब्जॉर्ब हो जाए, ताकि जब हम इसको यूज़ करें तो इसके रिज़ल्ट्स अच्छे आएँ। हाँ जी, तो यहाँ पर मैं आपको एक और बात बताती चलूँ, अगर आपके पास कोई वाइटनिंग सीरम भी है उसके भी दो तीन कतरे ऐड कर सकते हैं। अगर आपके पास कोई सा भी, आजकल अस्मा डॉल के सीरम जो हैं वो काफ़ी चले हुए हैं, अगर आपके पास वो हैं तो आप इसके दो ड्रॉप्स जो हैं वो भी ऐड कर सकते हैं। लड़के और लड़कियाँ दोनों यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि लड़कियों के काफ़ी डीएम्स आते हैं, भाई हमारे लिए भी कुछ बताया करें, तो इसलिए मैं उनके लिए भी ये क्रीम लेकर आई हूँ। तो आप लोग ये मतलब यूज़ करते हो, ठीक है, कर सकते हो, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है और होम मेड है, ठीक हो गया। यहाँ पर आपने जस्ट कॉटन लेनी है थोड़ी सी एंड रात को सोने से पहले अपने फेस को अच्छे तरीके से वॉश करना है। कोई भी क्रीम यूज़ करने से पहले अपने फेस को वॉश किया करें ताकि जो डस्ट होती है सारे दिन की वो ख़त्म हो जाए। तो आपने कॉटन के साथ इस तरह हल्की सी क्रीम लेनी है और अपने फेस पर अप्लाई कर लेनी है, रगड़नी नहीं है। जैसे मैं आपको अप्लाई करके दिखा रही हूँ इसी तरीके से आपने अपने फेस पर अप्लाई करनी है, ठीक हो गया। एंड then जो है उसको ओवरनाइट के लिए छोड़ देना है। ऐसा नहीं है कि आपने मतलब उसको लगाया और वॉश करा, नहीं, ऐसा नहीं करना, आपने ओवरनाइट छोड़ देना है। और दूसरी बात है कि ये खुद ब खुद स्किन के अंदर एब्जॉर्ब हो जाएगी, मतलब ड्राई हो जाएगी, आपको आ, मतलब कोई प्रॉब्लम ही नहीं होगा। जैसे कि गर्मियाँ हैं तो गर्मियों में हम कोई भी क्रीम लगाने से अवॉइड करते हैं, ऑयल आ जाता है फेस पर या हमें उलझन होती है, तो ऐसा नहीं है। इससे बहुत ज़्यादा मतलब एक तो आपकी स्किन को ये ठंडक भी ठंडक भी देगा। और दूसरी बात है क्योंकि एलोवेरा है, एलोवेरा हमारी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा इसके रिज़ल्ट्स हैं, इसके बेनिफिट्स बहुत ज़्यादा हैं। इंशाल्लाह मैं किसी और वीडियो में आप लोगों के इसके बेनिफिट्स बताऊंगी। तो आपने जस्ट इसको ड्राई होने देना है और सुबह उठकर फेस वॉश कर लेना है। यकीन करें कि दस से पंद्रह दिन आप इसको यूज़ करेंगे ईद से पहले पहले तो आपकी स्किन बहुत ब्राइट हो जाएगी। तो ये थी मेरी आज की वीडियो। उम्मीद है कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो दूसरों के साथ भी शेयर कर दें और वीडियो को लाइक भी कर दें और कमेंट भी कर दिया करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।